Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी भी mobile screen पे इस तरह की पॉपअप ads आ रही हैं या फिर आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो आपके सामने अचानक से कोई ऐड चलने लग जाती है और आप इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने mobile screen par aane wale इन ads को कैसे ब्लॉक कर सकते हैं, कैसे इन्हें बंद कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट वीडियो पर जिसका सबसे पहला कमेंट था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट कीजिए और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें। अब इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है और सेटिंग्स में यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे सर्च करना है गूगल। ये गूगल आ गया, ठीक है। या फिर आप यहाँ पे ऊपर सर्च बार में लिख सकते हैं, यहाँ पे भी आप लिख सकते हैं गूगल लिख दें। अगर आपको वहाँ पे नहीं मिलता तो यहाँ पे आप गूगल लिख सकते हैं और सर्च हो जाएगा ये इसके अंदर, ठीक है। मैं वहीं से आपको करके दिखाता हूँ क्योंकि मेरे में यहाँ पे शो हो रहा है। तो मैं इस गूगल पे क्लिक करना है आपको सेटिंग्स के अंदर। गूगल्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सर्विसेज ऑन दिस डिवाइस, यहाँ पे ads का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको। सिंपल आपको इस ads वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं आपको क्या करना है। यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे enable debug logging for ads, ये अगर आपका ऑन है तो इसे आपको ऑफ करना है। मान लीजिए ये आपने ऐसे कर रखा है, ऑन है, ब्लू आइकन आ रहा है इस पर, तो आपको इसे ऑफ कर देना है। और आपको जो सबसे ऊपर जो दिखाई दे रहा है रीसेट एडवर्टाइजिंग आईडी, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसे रीसेट करके कंफर्म कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपकी जो ये नीचे जो सबसे लास्ट में आपको दिखाई दे रही है एडवर्टाइजिंग आईडी, ये आपकी चेंज हो जाएगी। एक सेटिंग तो आपको ये करनी है, ठीक है। बैक आ जाना है आपको, अब पूरा बैक आ जाना है और आपको अब जाना है गूगल क्रोम ब्राउज़र के अंदर और यहाँ पे आपको www.google.com पे आ जाना है, google.com। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने जो आपने मोबाइल में जिस आईडी से लॉगिन कर रखा है जीमेल की, उसी आईडी से आपको यहाँ पे भी लॉगिन कर लेना है। मैंने लॉगिन किया हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है माई एक्टिविटी।
ठीक है, ये माई एक्टिविटी में जो सबसे ऊपर सर्च करने पे आएगा वेलकम टू माई एक्टिविटी, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन ओपन हो जाएगी। ठीक है, ये अभी ओपन हो रही है, अब फुल्ली ओपन हो गई। उसके बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में टॉप लेफ्ट में आपको थ्री लाइंस दिखाई दे रही हैं, आपको सिंपल इनके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। उसमें आपको थर्ड नंबर पे एक्टिविटी कंट्रोल्स का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो इसमें आपको स्क्रॉल डाउन करना है, हमें और डाउन करना है। यहाँ पे आपको लास्ट में यहाँ पे दिखाई दे रहा है ad personalisation, you can make ads more useful to you. ठीक है, तो यहाँ पे आपको गो टू एड सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है नीचे, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है और इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एड पर्सनलाइजेशन जो है वो ऑन है। ठीक है, यहाँ पे आपके नीचे सारी ऐप्स वगैरह आ जाती हैं, तो आप चाहें तो एक एक करके भी इन्हें हटा सकते हैं, एडवर्टाइजिंग इनकी ऑफ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ से आपको सजेस्ट करूँगा आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। जो ये एड पर्सनलाइजेशन इज़ ऑन लिखा आ रहा है, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से एक पॉपअप विंडो आएगी। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन पूछ रहा है ये कि कीप ऑन रखना है आपको या टर्न ऑफ करना है, तो मैं यहाँ से इसे टर्न ऑफ कर दूँगा। ठीक है, गॉट इट कर देंगे। तो अब ये यहाँ पे ads चलनी बंद हो गई। ठीक है, अब आप देख सकते हैं नीचे कोई भी ऐड यहाँ पे शो नहीं होगी। और इसके बाद एक और सेटिंग आपको करनी है, वो क्या करनी है, आपको यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में जो ये एरो दिख रहा है रेड कलर का, आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स दिखाई देंगी, आपको इनके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्क्रॉल डाउन करके सेटिंग्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपल इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे सबसे पहले इसमें ऊपर ही आपको एक चीज़ दिखाई देगी, यहाँ पे साइट सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे सिंपल आपको साइट सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। साइट सेटिंग के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कुकीज़ आ रहा है सबसे पहले, तो आपको सिंपल इस कुकीज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको ब्लॉक थर्ड पार्टी कुकीज़ इस वाले को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, ये सेटिंग कर लेनी है। उसके बाद बैक आ जाना है और इसमें यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे ads का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पे ads पे क्लिक करना है आपको। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है block ads on site that show intrusive and misleading ads, मतलब आपने यहाँ पे ads जो हैं वो ब्लॉक कर रखी हैं। अगर आपका ये इस तरीके से है, ऑन है, तो इसे आपको ऑफ कर लेना है, इस वाली सिचुएशन में, इस वाली कंडीशन में से ले आना है। ठीक है, तो ये सारी सेटिंग्स हैं जिसको करने के बाद आपकी mobile screen पर जो अचानक से ऐड चलने लग जाती है वो बंद हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन पे चलने वाली ऑटोमेटिक ads को बंद कर सकते हैं। जो आपके मोबाइल फ़ोन में अचानक से ऐड चलने लग जाती हैं उनको आप ब्लॉक कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर फिर भी वीडियो से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.